नमस्कार सभी को दरी स्कालर की इस आनलाइन क्लास में आप सबका स्वागत है यह UPSI का इस्तेसल बैद चल रहा है पिछली क्लास में भी हमने आपको बताया था कि UPSI की परिक्षाएं सीगरी प्रारम हो रहे हैं तो जो विद्यार्थी परिक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं उनको बड़ी ही सहुलियत मिलेगी शुवधा मिलेगी इस प्रटिशट से और लगातार या प्रटिशट चलते रहेंगे आप इससे जुड़ें और जो बच्चे UPSI से नहीं भी जुड़े हैं किसी अनने पी परिक्षा के तैयारी कर रहे हैं तो हिंदी लगभग एक जैसी होती है कुछ खास परिवर्तन नहीं होता है तो वो भी इससे लाव ले सकते हैं घर बैठे इसका लाव ले सकते हैं तो अपने मित्रों परिशितों को इसके बारें बताएं तो आज अगला यह सेकंड क्लास सुरूवती है तो देखते हैं इसमें कौन कौन से प्रस्ण है पहला प्रस्ण है निम्ड खित में से कौन सा सुद्ध बाग के हैं चार बाग के दिये हुए हैं सुद्ध बाग के आपको पहचानना है मुझे भारी प्यास लगी है उसने गालिया निकाली मुझे इस्वर पर विश्वास है हमें साबधानी लेनी चाहिए एवी सीडी में स कौन सा बिकल्ब सही होगा, मुझे भारी प्यास लगी है, उसने गालियां निकाली, मुझे इस्वर पर विश्वास है, हमें साब धानी लेनी चाहिए, एक चीज़ का ध्यान रखेगा, हिंदी में गलतियां क्यों होती हैं, हम सब्दों की बरतनी क्यों क्यों नहीं समझ पाते हैं, इसके पीछे मुख कार्ण हमारा अपना खुद का उच्चारण, हम अपनी डैनिक बोल चाल की भासा में, जिस प्रकार के सब्दों का उच्चारण करते हैं, हमको वही बरतनी समझ में आती है, कि इसका यही सही होगा, लेकिन सुद्ध सब्दों का उच्चारण करें, तो यह समस्याएं नहीं आएगी, तो इसमें से सी बिकल्प सही होगा, मुझे ईश्वर पर विश्वास है, तो मुझे भारी प्यास सब्द भारी नहीं हो सकता है, उसने गालिया निकाली सब्द नहीं हो सकता है, हमें साब्दानी लेनी चाहिए सब्द नहीं हो सकता है, इस से कोई नहीं है रोण बेश सब्द होते हैं जो आभिभाजित होते हैं यौग करते ह तो पाक साला पाक माने भोजन होता है भोजन बनाने का धर तो यह एक योगिक शब्द है दी आप्शन सही है ध्यन दिजेगा रूर सब्द का निश्चित अर्थ होता है योगिक का सामान अर्थ होता है और योग रूर सब्द का बिसेस अर्थ होता है तो सामान अर्थ दे रहा है या निश्चित अर्थ दे रहा है या बिसेस अर्थ दे रहा है इससे रूर योगिक योगिक रूर की पहचान हो जाती है अगला प्रशन है जहां एक ही सब्द के अनेक अर्थ क्वों सा अलंकार होता है जहां एक ही शब्द के अनेक रर्च प्रकट हूं या बेंजित हूं या विजित हूं वहां कौन सा अलंकार होता है या मक्त उपमा श्रीस या रूपत एबीसे डि में से क्या इसका बिकल्प सही होना चाहिए तो एक आर्ठ के कई अगर हैं तो बहाँ पर स्लेश हो जाता है स्लेश का मतलब वहता चिपका हुआ चिपका हुआ यानि एक शब्द के कई अर्थ जैसे आपने पढ़ा होगा कि सुबरन को खोजत फिरत कभी ब्यभिचारी चोर यहां सुबरन के तीन अर्थ हो जाते हैं इस प्रगार स्लेश लंक इसका अर्थ होगा आगे हैं पानी का एक अर्थ है जल अब पानी का दूसरा अर्थ क्या होगा जहन दिजेगा कुछ सब्द ऐसे होते हैं जिनका एक ही अर्थ होता है वे एकार्थी सब्द होते हैं अब कुछ सब्द के एक सेदिक अर्थ होते हैं उन्हें अनेकार्थी सब कहा जाता है और अनेक अर्थी सब्दों का प्रियोग कहां किया जाता है चले सलंकार में किया जाता है एक सब्द की अनेक अर्थ तो एक अर्थ पानी है दूसरा बहना जहरना सब्मान अमरत एभी सीडी में से क्या सही होगा शिगरता से इसके बारे बताएं तो पानी का दूस सा मुहावरा नहीं है आपको ये बात जाननी चाहिए कि हिंदी में कुछ करेंट अफिर नहीं आता इसमें कोई समसमाई घटना नहीं होती है वही पुराने कभी हैं लेखक हैं रचनाय हैं वही लगवक शब्दा वलिया हैं यहां पर प्रस्ण पूछने का ढंग बलता रहता ह है इसलिए ज्यान रखेगा हिंदी हमें पढ़नी नहीं है हिंदी हमें समझनी है सीखनी है याद नहीं करना है याद करने कुछ नहीं होगा तो आज चीनका साथ उल्लो बनाना कमर तूटना या दूर के धोल सुहा बने आपको मुहावरा में और लोकोक्ति में फर्क पता हो तो लोकोक्ति और मुहावरे में क्या फर्क है ये चीज आपको समझना है तो यहाँ डी आपसे सही है दूर के धोल सुहावने होते हैं ये लोकोक्ति है से सवी मुहावरा है अगरा प्रस्ण है जो हर समय दोसरों की बुराई करता हो ये भी कई बार प्रस्णा चुका है जो हर समय दोसरों की बुराई करता हो उसे क्या कहते है आलोचक परनिंदक शर्वनिंदक या छिद्रानवेसी कई बार लगता है कि बिकल्प एक जैसे हैं यह दोसरों की बुराई करता होगा वो पर इंदक हो सकता है सब सरणिन दister भी हो सकता है डिशी भी ओ summat होकर हृता है कैसे पता करें तो पता करतें यहां से जो हर समय दोसरों की बुराई करता हो अगर रहुता है दोसरों की बुराई को ज्यक्ता हो अग्योन के लिगए two-지 यह कुश्ड्रता हो तो ऐसे सब्ध भी आप से सही हो जाएगा परनेंदक आईसे भी कई प्रशणाटे हैं जिनके एक से ज्यादा विकल्प हमको सही प्रतित होते हैं का सज्जन सबंका संदि विछ रूद क्या होगा पहले है कि संद प्रसजन सच्ज प्रसजन सज्व पिसना सप्रसजनarme में संध करना है संद के दोनों तरफ 2 मिट कि दो में शब्द अगर यह सब्द है तो इनका कोई अर्थ होता होगा इस से पता किया जाता है कि सही संदी में कौन सी होगी और वह किस प्रकार की होगी तो ए-b-c-d में से क्या सही होगा सज्जन के बतले का अच्छा बेखती होता है तो सब्द आ जाएगा सत सत माने तो यह इसका मतब्स होता है जन्माने ब्यक्त सज्जन तो बी आप्सिन इसका सही है सत प्लास जन अग्ला है तुलसी कट राम Čत्व मानस की भासा कोंसी है इन्हीं तुलसी दास ने रामकेश्ट भानस की रचना किस वह समके भोजपुरी बुंदेली ब्रजिया अबधी भास तुलशी जी मुख्यरूप से अवधिभासा के कभी हैं। अनेक ग्रंत लिखे हैं तुलशी ने, लेकिन इनमें तेरा ग्रंत मुख्य माने जाते हैं। जिसमें आचार रामचर्णच्ण सुक्लने बारा को प्रामारिक माना है। एक को यानि हनुवान बाहुको प्रामारिक नहीं माना है, तो ये आप्षन से योगा भी अबधी भासा में रामचित मानस की रचना की गई है, वाच कितने प्रकार के होते हैं, दो, तेन, चार या पांच, वाच होता क्या है, किसी भी सब्द का ढंग क्या है, यानि सब्द में आई हुई क्रिया का सरूप क्या है, वाच भी क्रिया का ये भेद है, क्रिया का सरूप कैसा है, क्रिया में परिवर्तन किसी हिसाब से हो रहा है, उसे ही वाच कहते हैं, तो वाच हिंदी में तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन से होते हैं कर्त्रवाच करमबाच और भावबाच कैसे पहचानते हैं इन चीज़ों को ध्यान दिजेगाWhere ये क्रिया में परिवर्तने क्रिया के लिंग और बचन में परिवर्तन यदि करता के अनुसार हो तो करत बाचे हैं जैसे राम रोटी खाता है तो रोटी तो इस्त्रिलिंग है बट राम पुलिंग है इसलिए क्रिया भी खाता पुलिंग में है अगर क्रिया कर्म का अनुश्रन करे जैसे राम ने रोटी खाई या राम के द्वारा लोकी तो खाईगी अक्वार्त पढ़ा गया यहीं कर्म किसी लिपर रहा ही में परिवर्तन है सबकर्म बाटसें किसी के रुषार परिवर्तन नहां हो मिल्त एक वचल में रहे तो आज तो इस प्रकार से परिवर्तन करना स्तंभब ना हो, उन सब्दों को अविकारी कहा जाता है, कई बार परिक्षाम इनकी संख्या भी पूछ दे जाती है, विकारी सब्द चार प्रकार के होते हैं, और अविकारी सब्द भी चार प्रकार के होते हैं, तो बहुत इधर इसलिए और, इनमें से ऐसा कौन से सब्द है जिसमें परिवर्तन कर सकते हो विकार कर सकते हो विकारी है अन्यथा वो अभिकारी है तो इधर नहीं बदल सकता है इसी लिए और नहीं बदल सकता है बहुत बदल सकता है इससे हम बहुतों कर सकते हैं बहुतेरे कर सकते हैं तो इस प्रकार से यह आप्सेंस क अगला प्रस्ण है मूर्धन बेंजन कौन से हैं मूर्धा से किन बेंजनों को बोला जाता है किने मूर्धन ने कहा जाता है ABCD में से कौन सा आप्षन सही होगा तो आपको यही बताया था जिसे पहला होता है काबर्ग काखा गागा इन्हें कहां से बोला जाता है कंठ से बोला जाता है फिर चाचा जाजा होता है इनको कहां से बोलते हैं ताल से बोलते हैं फिर टाठा डाढ़ा होता है इसे मूर्धा से बोलते हैं फिर टाठा डाढ़ा ना होता है इन्हें दंत से बोलते हैं फिर पाफा बाभा मा होता है इसे उस्ट से बोलते हैं तो कौन कॉन सा होगा मुल्दा वाला टाठा वाला होगा यहानी कॉन सा pulets का सभीजी आप्शन सभी होना चाहिए टाठा डाधा रणा घये भीत यहने पहले कंठ के होते हैं पर तालू के होते हैं फिर मूर्धा के होते हैं तो ताठा डाधा मूर्धान बेंजन की स्रणी में आता है Next question है, प्राची सब्द का शब्द किसका पर्यायवाची है? पूर्ब पहले पस्चिम या उत्तर? जहां दिजेगा, अगर आपने पढ़ा होगा, दिशाओं में उपर को उत्तर होता है, नीचे को डक्षिन होता है, राइट सैड में पूर्ब होता है और लेट सैड में पस्च होता है उत्तर zaj औप और पर्स्तिन इनके अस्री नाम है उत्तर को कहते हैं ऊदित दक्षन को कहते हैं अवाची, पूर्व को कहते हैं प्राची, अब पस्चिम को कहते हैं प्रतीती, कौन सा आप्षन सही होना चाहिए पूर्व यानि पहला आप्षन हो चाहिए, प्राची सब्द पूर्व का पर्यायवाची है, यानि प्राची पूर्व को कहते हैं, अगला प्रसमें मदन तेजी से दोड़ा बाक में क्रिया विसेशन का प्रकार कौन सा है क्रिया विसेशन के कई प्रकार होते हैं क्रिया विसेशन एक अविकारी शब्द है जो किसी क्रिया की विसेशना बताता है तो इसमें रेट है या काल है या इस्थान है या परिमार है त यह आप्शन सही है रीट मिन्स होता है तरीका आपका कार्य करने दर इसे रोहन जो है दोड़क पड़ता है बैठिक पड़ता है उसके तरीके हैं रूप है नियम है तो पहला रीट वात एक सही होगा इसके बाद अगला आता है समास के भेद कितने होते हैं समास कितने प्रकार का होता है उनको देखना है और समास के बारे में भी पढ़ना है तत पुरु समास क्या होता है अब बेभाव क्या होता है बहुबरी क्या है जुन्द क्या है अगर इस चीजे हमने पढ़ी हैं तो हम उसे आसानी से पता कर सकते हैं अगर हम इसका बिग्रह करें तो हो जाता है देव और अशुर राक्षस यानी देव और अशुर तो जहां दो सब्दों के बीच और आजाए या आजाए अथवा आजाए ऐसी इस्थति में कौन सा जुन्द समास हो जाता है अर्थात यहाँ बी आप्शन इसका शही होगा अगला हिमाद्री किसका पर्याए बाची है थोड़ा सा हो सकता है पठिन सब्द आपको लगे तो हिमाद्र सब्द हिमानसु हिमाले हेमंत या हिम इन में से किसका पर्याए बाची हिमाद्री बनेगा अगर हम इसको बिच्छेद करके देखते हैं तो यह हिम प्रस अद्री होत हिमाद्री हो जाता है तो हिमाद्र फिर फिर मिससे एंख सर रहे होसे चन्दरमा होgen हेम 30 ही सबम होजाता है तो हेमंत अखरलो को का सब्सक्राइब को तो हिमाद्र पूर्षी का यह हीमालय का परियावाची रहेगा तो इस प्रकार से अगर हम अभ्यास करते रहें तो प्रस्ण आसान हो जाते हैं हमारे लिए तो यह आपको कैसा लगा कमेंट में इसको अवस्य बताएं अपने मित्लों दोस्तों को शेर करते रहें खोब अभ्यास करते रहें इसी प्रकार से और भी प्रस्ण आपके साथ ने आते रहेंगे और भी क्लास्स होती रहेंगे इसके अलावा भी कभी कोई अलग से आपको भी कुछ पूछना है उसे भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं आपका जवाब अवस्द दिया जाएगा तो बहुत ही सुब कामना है और फिर आपसे मुलाकात होती है तब नमस्कार जाहें